नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों आज bouncing, pitching and rolling of car, cars में या हमारे Suspension सिस्टम में बाउंसिंग, Rolling and Pitching kya है। Subject automobile engineering. Automobile engineering में अक्सर हमारी Suspension सिस्टम से इस प्रकार की छोटी-छोटी टर्म हैं जो कि एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं बाउंसिंग, Pitching and Rolling. सबसे पहले हम बात करेंगे बाउंसिंग। बाउंसिंग क्या है? तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जो अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं, वह चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाला लेटेस्ट वीडियो आपको समय से मिल सके। तो बाउंसिंग का मतलब क्या है? बाउंस जैसे कि हम बाल को बोलते हैं, बाल बाउंस कर रहे, तो यहां पे बाउंसिंग का मतलब है कि जो जब हमारी कार की कंप्लीट बॉडी अप या डाउन क्या हो, मूव हो, तो इसको हम क्या बोलते हैं, बाउंसिंग। कभी भी हम गाड़ी ड्राइव करते हैं तो कई बार हमारी गाड़ी जो स्पीड ब्रेकर आते हैं तो जंप कर जाती, या गाड़ी हमारी अप या डाउन मूव करती है, तो ये क्या होती है, बाउंसिंग। मीन्स किस एक्सिस के अबाउट, वर्टिकल एक्सिस के about. Movement of the complete body of the car known as bouncing, उसको क्या बोलते हैं, बाउंसिंग। और ये बाउंसिंग होती क्यों है? The car bounce when the ball joint are damage. जो हमारे बाल जॉइंट्स होते हैं Suspension के यहाँ पे, जब ये जॉइंट्स डैमेज हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं, तो अक्सर हमको कार में बाउंसिंग की प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है। Damaged ball joints make the vehicle unable to maintain a smooth and straight ride and this is dangerous to we and others road users. ये जो हमारी बाल जॉइंट खराब होते हैं, बाल जॉइंट खराब होने से गाड़ी को ना तो हम प्रॉपर ड्राइव कर पाते हैं, सीधी गाड़ी स्ट्रेट भी नहीं चलती है, साथ ही गाड़ी हल्की या स्मूथली फंक्शन नहीं करती है, रन नहीं करती है। और इसके अलावा ये हमारे लिए भी डेंजरस होती है, साथ ही रोड पे या जो चल रहे हैं, जो अदर्स गाड़ी चल रही है, इनके लिए भी डेंजरस होती है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, बाउंसिंग। तो आप सिंपली इस वर्टिकल एक्सिस के अबाउट जो आपकी है, या यहाँ पे बाउंसिंग का मतलब है कि आपकी व्हीकल्स की बॉडी का कंप्लीट बॉडी का मूवमेंट जब अप एंड डाउन होता है तो इसको हम बाउंसिंग के नाम से जानते हैं। सेकेंड है Rolling. अब बात आती है Rolling.
Rolling का मतलब क्या है? Rolling मींस क्या होता है कि जब हम गाड़ी को टर्न करते हैं, rolling related to turning means ये हमारे Suspension सिस्टम से संबंधित है। अब इसमें टर्निंग की बात आएगी कि जब हम व्हीकल को टर्न करेंगे, लेफ्ट या राइट टर्न लेते हैं, तो जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस है ये हमारा सीजी पे लगता है, centre of gravity in outward direction. Means आप यदि लेफ्ट टर्न ले रहे हैं तो इसके आउटवर्ड बाहर की ओर हमारा क्या लगेगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्ट होता है। किस पे? इसके सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे। जबकि जो रोड होता है, रोड पे जो हमारे व्हील सरफेस संपर्क में होता है, तो यहाँ पे क्या रहता है, ये इनवर्ड की ओर क्या होता है, अप्लाई होता है। Means road resistance act inward at the wheels. कहां पे? व्हील्स के ऊपर। This give rise to a couple turning the vehicle about longitudinal axis. ये जो है ये हमारा क्या होता है, जैसे कि हम टर्न ले रहे हैं तो उसके अपोजिट साइड जो फोर्स लग रहा है ये हमारी व्हीकल को क्या करेगा, हल्का सा राइज करेगा। यदि आप बहुत स्पीड में जाके यदि आप सडनली टर्न लेते हैं तो कई बार हमारे एक साइड की जो व्हील्स हैं वो अपलिफ्ट कर जाती हैं, ऊपर उठ जाती हैं, क्योंकि जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो किस डायरेक्शन में, आउटवर्ड डायरेक्शन में आपका अप्लाई होता है। जो आपका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे अप्लाई हो रहा है इसको हम क्या बोलते हैं, Rolling. ये कहलाती है Rolling. कई बार गाड़ी हमारी रोल करते हुए रोल करते हुए क्या होती है, पलट जाती है। तो ये जब ये गाड़ी पलटती है तो इसको क्या बोलते हैं, Rolling. अब इसको कैसे रोका जा सकता है? Rolling को कम करने के लिए, Rolling को प्रिवेंट करने के लिए वी यूज स्टेबलाइजर। स्टेबलाइजर को हम यदि Suspension सिस्टम के साथ यूज करते हैं तो हम गाड़ी की Rolling को क्या कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। इस प्रकार की प्रॉब्लम्स हमें बार-बार देखने को नहीं मिलेगी। तो स्टेबलाइजर जो है ये हमारा किसको प्रिवेंट करेगा, Rolling के लिए। और Rolling मतलब जैसे कि आप गाड़ी चला रहे टर्न लिए इस डायरेक्शन में, तो आपके जो पहिए हैं, व्हील्स हैं, वो अपोजिट डायरेक्शन वाले आपके क्या होंगे, ऊपर की ओर राइज करेंगे। और कई बार गाड़ी इस तरह से पलट के आपकी क्या होती है, टर्न हो जाती है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, Rolling बोलते हैं। लास्ट इसमें जो आपकी टर्म है Pitching. अब बात आती है Pitching. Pitching का मतलब होता है जब भी हम गाड़ी में ब्रेक लगाते हैं, गाड़ी हम 60 की स्पीड में चल रहे हैं और अचानक से हम ब्रेक लगाएंगे तो हमारी गाड़ी का पूरा वेट आगे की ओर मूव करेगा।
कई बार हम झटके से सीधा जो डैशबोर्ड होता है कार में उसमें टकरा जाते हैं, अचानक से ब्रेक लगा दें तो आगे या पीछे। तो मीन्स जो आपकी ट्रांसवर्सस एक्सिस है, जब इसके against means pitch is the movement of car about its transverse axis. This is due to a swing motion of the car forward and backward. इस प्रकार से, इस प्रकार से फॉरवर्ड मीन्स आगे की ओर, फॉरवर्ड झुकना या बैकवर्ड, ये जो हमारा होता है मोशन, इसको हम क्या बोलते हैं? Pitching बोलते हैं। The pitch motion happens due to weight transfer to the front oblique rear. Front मतलब आगे, रियर मतलब पीछे, of the car under braking या एक्सेलरेशन। मीन्स जब हम एक्सीलेटर प्रेस करके क्लच छोड़ते हैं तो गाड़ी हमारी आगे बढ़ती है, तो हम पीछे की ओर मूव करते हैं हमारा सर, क्योंकि हमें पीछे की ओर झटका लगता है। तो जब गाड़ी मोशन करती है तो क्या होता है, जो इसका वेट ट्रांसफर होता है ये हमारा आगे की ओर, फ्रंट की ओर या रियर की ओर वेट ट्रांसफर होता है। किसके कारण? ब्रेकिंग या एक्सेलरेशन के कारण। A car with softer suspension will have more pitch. जब सस्पेंशन हमारे सॉफ्ट होते हैं तो हमारी Pitching ज्यादा होती है। अक्सर हम देखते हैं गाड़ी के सस्पेंशन अपन ब्रेक लगाएंगे तो अचानक से गाड़ी आगे की ओर ऐसी नीचे की ओर हल्का सा प्रेस होगी और फिर वापस सीधी होगी। तो मीन्स इस प्रकार का जो मूवमेंट होता है इसको हम क्या बोलते हैं? Pitching बोलते हैं। Will have more pitch than the one with stiffer suspension. Stiffer suspension की अपेक्षा जो सॉफ्टर सस्पेंशन होता है उसमें क्या होती है? Pitching ज्यादा होती है। तो ये भी हमारी किससे संबंधित है? Suspension सिस्टम से संबंधित है, जिसको हम क्या बोलते हैं? Pitching. Pitching में गाड़ी का मूवमेंट इस प्रकार से होता है, Rolling में गाड़ी आपकी इस प्रकार से, जब भी हम टर्न लेते हैं तो टर्न हो सकती है, बाउंसिंग में आपकी गाड़ी अप एंड डाउन क्या करती है? कंप्लीट बॉडी गाड़ी की मूव करती है। तो these are the term related to suspension system of the vehicles. Okay, next video में हम फिर मिलेंगे। Thank you.